Hi guys, welcome to science workshop. This is Kusum here. In this video we will talk about Elasmobranchi and its general character and classification. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको मिल सके। तो आइए देखते हैं Elasmobranchi के बारे में। Elasmobranchi, Elasmobranchi जो है वो पिसीज जो क्लास सब क्लास है नहीं सुपर क्लास जो पिसीज है उसका एक क्लास है Elasmobranchi. इलास्मो का मतलब क्या होता है? प्लेट, और ब्रैंकिया का मतलब होता है गिल, यानी कि इनमें प्लेट लाइक गिल प्रेजेंट होते हैं। Elasmobranchi also known as Condrichthyes, Elasmobranchi को Condrichthyes के नाम से भी जानते हैं। कॉन्ड्रोज का मतलब होता है कार्टिलेज, इक्थीज का मतलब है फिश, यानी वो फिशेज जिसमें एंडोस्केलेटन जो वो कार्टिलेजिनस होता है। Elasmobranchs include sharks, skates, rays and chimaeras. Elasmobranchs में शार्क्स, स्केट्स, रेज और काइमेराज को इंक्लूड किया गया है, शामिल किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं general character of Elasmobranchi. Elasmobranchi के कुछ जनरल कैरेक्टर्स क्या-क्या हैं वो देखते हैं। फर्स्ट है these fishes are exclusively marine. ये जो फिशेज हैं वो मैराइन होती हैं। देर एंडोस्केलेटन इज कार्टिलेजिनस, इनका एंडोस्केलेटन जो है वो कार्टिलेजिनस होता है। Five to seven pair of gills are present, पाँच से सात पेयर गिल्स के प्रेजेंट होते हैं। External gill opening are separate, they are not covered by operculum. जो गिल की एक्सटर्नल ओपनिंग है वो सेपरेट होती है, अलग-अलग होती है, और गिल्स यहाँ पे ओपरकुलम से कवर्ड नहीं रहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है air bladder is absent, air bladder absent होते हैं। Male show clasper for copulation, male clasper को शो करता है कॉपुलेशन के लिए। क्लोइका प्रेजेंट होती है। Their body is spindle shaped, इनकी बॉडी स्पिंडल शेप्ड होती है। Teeth are modified placoid scales, इनके जो दांत हैं वो प्लेकोइड स्केल्स में मॉडिफाइड रहते हैं। नेक्स्ट है skin rough with placoid scales, इनकी स्किन जो है रफ होती है प्लेकोइड स्केल्स के साथ में। Having mucus gland, mucus gland present होती है। Stomach eye shaped and intestine with spiral साल्व वाल्व, यहाँ पे वॉल्व है, स्पाइरल वॉल्व। स्टोमक जो है इनका आई शेप्ड होता है, इंटेस्टाइन स्पाइरल वॉल्व के साथ में प्रेजेंट होती है। इनका हार्ट टू चैम्बर्ड होता है, एक वेंट्रिकल पाया जाता है और एक ऑरिकल पाया जाता है। Renal and hepatic portal system present होता है।
जो इलास्मोब्रैंक्स है वो यूरियोटेलिक होते हैं। क्रेनियल नर्व्स की संख्या टेन पेयर्स होती है। फर्टिलाइजेशन जो है वो इंटरनल होता है। डेवलपमेंट डायरेक्ट होता है। गोनोडक्ट ओपन इनटू क्लोइका, जो गोनोडक्ट है वो क्लोइका में ओपन होती है। क्लोइका एक रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट है जो कि फीमेल में पाया जाता है और मेल में क्लैस्पर पाया जाता है। रिप्रोडक्शन इन इलास्मोब्रैंक्स, इलास्मोब्रैंक्स में रिप्रोडक्शन। अब elasmobranchs have two basic mode of reproduction. Elasmobranchs में दो बेसिक मोड पाए जाते हैं रिप्रोडक्शन के। कौन कौन से हैं? फर्स्ट है ओवीपैरिटी, सेकंड है विविपैरिटी। अब ओवीपैरिटी में वो आते हैं जो, जो कि अंडे देते हैं, एग लेइंग होते हैं, और विविपैरिटी में वो आते हैं जो कि ऑफ स्प्रिंग को, ऑर्गेनिज्म को जन्म देते हैं, ठीक है, जिनका एम्ब्रियो का डेवलपमेंट बॉडी के अंदर होता है। ओवीपैरिटी में डेवलपमेंट क्या होगा? बॉडी से बाहर होगा। नेक्स्ट है क्लासिफिकेशन ऑफ Elasmobranchi. अब Elasmobranchi को दो सब क्लास में क्लासिफाई किया गया है। फर्स्ट सब क्लास है सिलेची, सेकंड सब क्लास है होलोसेफेली, ठीक है। अब जो सिलेची है सब क्लास, उसको आगे क्लासिफाई किया गया है दो ऑर्डर में। फर्स्ट ऑर्डर हो गया स्क्वेलिफॉर्म्स, इसको प्लूरो प्लूरोटर्मेटा भी कहते हैं, और सेकंड ऑर्डर राजीफॉर्म्स, इसको हाइपोटर्मेटा भी कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं ऑर्डर, फर्स्ट ऑर्डर है squaliforms, Pleurotermata. Squaliforms Pleurotermata. Pleuro का मतलब क्या है? लेटरल, और टर्मेटा का मतलब है ओपनिंग, यानी कि इसमें गिल्स की जो ओपनिंग है वो लेटरल होती है। Spindle shaped body, body spindle shaped होती है। Gill slits lateral, heterocoelar tail present होती है। एग्जाम्पल्स क्या क्या हो गए इसके? शार्क्स, स्कॉलियोडोन, राइनियोडोन, ये सारे कुछ स्कॉलियो, स्क्वेलिफॉर्म्स के एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। नेक्स्ट ऑर्डर कौन सा है? राजीफॉर्म्स हाइपोटर्मेटा। अब इसमें क्या क्या है? हाइपो का मतलब है बिलो और टर्मा का मतलब ओपनिंग, तो यानी कि जिनमें गिल स्लिट्स की जो ओपनिंग है वो वेंट्रल होती है। पेक्टोरल फिन्स एनलार्ज होती हैं, स्पायरल स्पायरेकल्स लार्ज होती हैं, हाईली फंक्शनल होती हैं। एग्जाम्पल्स क्या क्या हो गए इसके? Skates and rays. Rays के कुछ एग्जाम्पल्स हैं ट्राइगोन, टॉर्पीडो, राइनोबैटस। ओके, नेक्स्ट देखते हैं होलोसेफेली। सेकंड सब क्लास कौन सी है? होलोसेफेली। होलोसेफेली में क्या देखेंगे? Single gill opening on either side covered by fleshy operculum. अब जो सिंगल गिल ओपनिंग है वो किसी भी साइड में हो सकती है जो कि ऑपरकुलम से कवर्ड होता है। No spiracles, cloaca and scales. Spiracles absent होती है, क्लोइका एब्सेंट होती है और स्केल्स भी एब्सेंट होते हैं। Jaws with toothed plate. Jaws तो जो हैं, जबड़े जो हैं वो टूथ प्लेट के साथ में प्रेजेंट होते हैं। सिंगल नेजल ओपनिंग प्रेजेंट होती है। एग्जाम्पल्स क्या क्या हैं इसके? रेड फिश है, काइमेरा है, हाइड्रोलैगस है। ये कुछ एग्जाम्पल्स है होलोसेफेली सब क्लास के। ठीक है, आई होप ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। अगर आपको कोई डाउट है टॉपिक से रिलेटेड तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं। Thanks, thanks for watching this video. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए।